serial Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में फाइनली खुशियों ने दस्तक दे दी है। आज हो रहा है naira और उनके बेटे का Goenka House में स्वागत। भाई नन्हा मेहमान घर आया है तो धूम धड़ाका तो होगा ही ना। चलिए देखते हैं Goenka House में खुशियों की कैसी रौनक छाई है।
Naira के घर में हुआ है खुशियों का गृह प्रवेश। kartik और naira घर ले आए हैं अपना बच्चा। रिश्ता क्या कहलाता है में आज मुरझाए चेहरे एक बार फिर मुस्कुरा दिए हैं। भाई जिसे देखने के लिए नैना तरस गए थे वो जनाब जो घर आ गए हैं। देखिए दादी और बाकी घर वाले बच्चे संग naira के आने का इंतजार कर रहे थे और फिर हुई naira की एंट्री। नाच गाने के साथ किया गया जूनियर kartik का स्वागत। जहां सबके चेहरे खुशियों से खिले हैं, वहीं kartik काफी उदास दिख रहे हैं, जिसकी वजह है वो सच जो kartik ने सबसे छिपाया है। चाहकर भी kartik इन खुशियों को खुलकर महसूस नहीं कर पा रहे हैं। कीर्ति के साथ जो हादसा हुआ है उसका गम सभी को है, लेकिन घर में जो खुशियां आई हैं उनका स्वागत Goenka House में दिल खोलकर हो रहा है। naira, एक तरफ खुशियां हैं तो दूसरी तरफ गम है। इस बेहद इमोशनल पल के लिए क्या कहना चाहेंगी आप?
अम, जी बिल्कुल, अ, गृह प्रवेश जब होता है पहली बार बेबी के साथ, अ, हमारा, तब पुरानी जो बात हुई थी, अम, जब भी वो बेटा और बेटी को लेके जो ट्रैक था, जो वो चल रहा था कि यू नो बेटा चाहिए या बेटी चाहिए, तो जो भी वो यू वो सब चीज़ थी, वो, वो चीज़ यहाँ पे आती है और kartik जो प्रीनप, अम, साइन करवाता है, जो भी वो सब बातें थी, तो अभी भी कहीं ना कहीं, अम, सबके दिमाग में वो, वो बात ऑब्वियसली अगर आपके साथ कुछ होता है तो वो बात आपके दिमाग में रह जाती है कहीं ना कहीं। तो, अम, तो सब लोग यू नो पापा और दादी वो थोड़े झिझक, अ, होती है उनमें बेबी को लेने से पहले, लेकिन naira सबसे पहले बेबी पापा को, अ, जाके देती है बिकॉज उन्हें पता है कि वो बच्चे से कितना प्यार करते हैं। उनका पॉइंट अलग था, उनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग था, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू अलग है, बट उन्हें पता है ऑब्वियसली बच्चे से बहुत प्यार करते हैं।
गृह प्रवेश के मौके पर कुछ ऐसी बात हुई जिसकी वजह से कुछ पल के लिए सब उदास हो गए थे, लेकिन आपने इस बात को भी अच्छे से संभाल लिया। क्या कहना है इस बारे में आपका?
naira ही नहीं, आई थिंक जितने सब लोग खुश हैं इस बेबी के आने की खुशी में, उतने ही, उतने ही सब लोग दुखी भी हैं ऑब्वियसली, क्योंकि एक बेबी हमेशा के लिए चला गया है और naira और बाकी फैमिली को यही पता है कि वो कीर्ति नक्श का बेबी था जो नहीं रहा और ये उनका बेबी है। और फिलहाल मिक्स्ड इमोशंस हैं, यू नो, कोई ना अच्छे से खुशी जता पा रहा है ना दुख जता पा रहा है, लेकिन जी हाँ ऑब्वियसली बेबी आया है, छोटू सा प्यारा सा बेबी हमारे घर पे है, तो सब लोग बच्चे को देख के काफ़ी खुश हैं।
गृह प्रवेश के बाद घर में रखी जाएगी पूजा, जहां नक्श ढोल बजाकर naira की अधूरी खुशियों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। साथ ही दिखेगा बच्चे के साथ नक्श का इमोशनल जुड़ाव। अपने बेटे के साथ फिलहाल तो naira काफी खुश है, लेकिन तब क्या होगा जब बच्चे की अदला बदली का सच सभी घर वालों के सामने आएगा।
क्योंकि kartik के चेहरे का ये उड़ा हुआ रंग साफ बता रहा है कि kartik इस सच को ज्यादा वक्त तक सबसे छुपा नहीं पाएंगे। मुंबई से नवीन सिंह भारद्वाज की रिपोर्ट, E24।